What's up everyone, welcome back to the channel. तो हम लोग शुरू करने जा रहे हैं हमारी physical education और हम सभी यूनिट्स कंप्लीट करेंगे आने वाले कुछ समय में, जिससे आपकी तैयारी हो जाएगी एग्जाम के लिए बहुत ही बढ़िया। And trust me on this part, हम लोग एक एक चीज कवर करेंगे और अगर आप मेरे साथ साथ नोट्स बनाओगे और साथ साथ तैयार करते जाओगे तो आपको 70 ऑन 70 लाने में कोई नहीं रोक सकता। तो will start with chapter number 10, मतलब लास्ट यूनिट के साथ हम लोग शुरू करेंगे और पीछे से शुरू करते करते 1 तक पहुंच जाएंगे तो सारी चीजें बहुत अच्छी हमारी हो जाएंगी। चलिए जल्दी से लेट्स बिगिन। तो चलो यार, चैप्टर का नाम है हमारे पास training in sports और बेसिकली इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो 5 हैं। एक नया टॉपिक है जो आपको इस बार करना है, बट जो 5 मेन टॉपिक्स हैं वो हमारे पास है स्ट्रेंथ, एंड्योरेंस, स्पीड, फ्लेक्सिबिलिटी और कोऑर्डिनेटिव एबिलिटीज। तो 5 टॉपिक्स तो ये हैं, बट उससे पहले हमें एक टॉपिक तैयार करना है जो कि हमारे पास है talent identification and talent development. देखो बेसिकली ये जो टॉपिक है ना, ये यूजुअली कोचेस के लिए यूज करा जाता है। अब इसके अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं वो मैं आपको सारी चीजें बताने वाला हूं। तो सबसे पहले will start with talent identification. देखो टैलेंट आइडेंटिफिकेशन क्या है, किसी भी गेम में एक कोच का बहुत बड़ा रोल होता है। अब वो कोच क्या करता है, उस कोच के सामने बहुत सारे प्लेयर्स होते हैं। अब उन प्लेयर्स में से ये पहचानना कि कौन सा ऐसा प्लेयर है जो इनमें से एक्सेल कर सकता है और बहुत आगे जा सकता है, किसकी स्किल बहुत ज़बरदस्त है, किसका पोटेंशियल बहुत ज़बरदस्त है, कौन चीज़ों को बहुत जल्दी समझता है, तो वहाँ पे टैलेंट आइडेंटिफिकेशन का बहुत बड़ा रोल हो जाता है। अब एक बार आपने आइडेंटिफाई कर लिया तो कोई भी पैदा होने से प्रो नहीं होता, हर कोई डेवलप होता है धीरे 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 धीरे, with proper skill, with proper exercises, with proper training, with proper time, proper diet, धीरे धीरे एक एथलीट प्रिपेयर करा जाता है। तो उसको हम क्या बोलते हैं, टैलेंट डेवलपमेंट। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग टैलेंट आइडेंटिफिकेशन की। तो क्या होगा, it is a method of recognising. देखो सबसे इंपॉर्टेंट शब्द है रिकॉग्नाइज करना। सबसे पहले तो एक कोच, अच्छा कोच किसको माना जाता है, तो देख के ही परख ले, वो बोलते हैं ना कि अच्छे तरीके से हीरे को पहचानना। तो recognising the players who has the ability and potential to excel in a sport activity. किसी भी स्पोर्ट एक्टिविटी में एक ऐसे इंडिविजुअल को पहचानना जिसके अंदर पोटेंशियल है कि यार ये एक्सेल करेगा, ठीक है। It involves an attempt to predict, predict का मतलब फ्यूचर को अभी से बताना, an individual's future capacity for the परफॉर्मेंस। कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो कंसिडर करते हुए कोई भी कोच या कोई भी इंडिविजुअल टैलेंट को आइडेंटिफाई करता है? तो देखो कुछ मल्टीपल फैक्टर्स हैं। सबसे पहले उसकी टेक्निकल स्किल्स। टेक्निकल का मतलब यहाँ पे हम बात करते हैं कि टेक्निक, कि कितना टेक्निकली साउंड है। जैसे विराट कोहली को हम लोग बोलते हैं कि जब वो बैटिंग करता है तो बहुत सुंदर दिखाई देता है, टेक्निकली साउंड है, टेक्निक बहुत अच्छी है। उसके बाद उसकी साइकोलॉजिकल स्किल्स। साइकोलॉजिकल का मतलब हो गया कि वो साइकोलॉजिकली, अगर हम दिमाग से बात करें, जैसे एम एस धोनी कितना अच्छा प्रेशर को हैंडल करते हैं, कि वो किस तरीके से अगर प्रेशर आएगा तो कैसा रिएक्ट करता है, साइकोलॉजिकली वो कितना बढ़िया दिख रहा है, तो ये इसका हमारा साइकोलॉजिकल में आ जाएगा। फिजिकल एट्रीब्यूट्स, फिजिकली फिट है या नहीं है, जैसे अलग-अलग स्पोर्ट्स के लिए अलग-अलग चीजें होती हैं। फॉर एग्जांपल आपको शूटिंग करनी है तो शूटिंग में आपका आईज का बहुत बड़ा रोल है, तो वहां पे आपको आईज के नजरिए से फिजिकली बिल्कुल फिट होना पड़ेगा। अब अगर आपको रेस करनी है, है ना, स्प्रिंट करनी है, रनिंग में जाना है, तो वहां पे आपका लेग्स का बहुत बड़ा रोल है, स्पीड का बहुत बड़ा रोल है, तो वहां पे आप फिजिकली फिट हो या नहीं हो, तो ये सब भी चेक करना पड़ता है। देन सोशल स्किल्स, स्पोर्ट्स में यूजुअली टीम वर्क का काम होता है, तो टीम के साथ कौन कितना ज़्यादा सोशल हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है, कौन इंट्रोवर्ट है कौन एक्सट्रोवर्ट है, ये सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं, तब जाके टैलेंट का आइडेंटिफिकेशन होता है, समझे। इसके बाद हमारे पास जो टॉपिक आता है वो आता है गाइस टैलेंट डेवलपमेंट। अब डेवलपमेंट क्या है? जो टैलेंट आपने ढूंढा है, जो इंडिविजुअल आपने ढूंढा है, उसको अब डेवलप करना day by day, day by day, day by day. जैसे हम लोग बोलते हैं कि हमारे इंडियन क्रिकेट में अभी टी ट्वेंटी अगर मैं बात करूं तो सूर्य कुमार यादव स्काई एक बहुत बड़ा नाम है, बट अगर आप स्काई को आज से पांच साल पहले देखो जब वो मुंबई इंडियंस के लिए खेल रहे थे, तब उनके पास इतने सारे क्रिकेटिंग शॉट्स नहीं थे जो आज की डेट में उनके पास है। तो उन्होंने डे टू डे वो सारी चीजें डेवलप करी हैं। इसी को हम क्या बोलते हैं? Talent development. It is defined as a method, ये एक मेथड है जिसमें ट्रेन करना है एथलीट को इन सच अ वे, इस तरीके से कि एक तो बिल्ड हो जाए और रिटेन हो स्ट्रैटेजिकली इंपॉर्टेंट स्किल्स एथलीट्स के अंदर, कि जो भी स्किल्स की उन्हें नीड है वो उनके अंदर आ जाए और वो परफेक्शन के साथ उसमें ग्रो करें, समझे। तो ये होता है हमारे पास टैलेंट डेवलपमेंट। तो ये छोटे-छोटे दो टॉपिक्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। सबसे पहले talent identification and then talent development. अब चलते हैं हम हमारे पर्टिकुलर टॉपिक में, पांच जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं, बट उससे पहले एक छोटा सा टॉपिक और, वो क्या है हमारे पास। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे ट्रेनिंग के बारे में कि सर ट्रेनिंग क्या होता है, व्हाट इज ट्रेनिंग। तो ट्रेनिंग बड़ा सिंपल सा शब्द है। देखो, training means the process of preparation for some task. जैसे आप बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हो तो यार आप भी तो ट्रेनिंग ही कर रहे हो, है ना। तो हम लोग क्या बोलते हैं कि ट्रेनिंग क्या है। ट्रेनिंग मींस, आजा यार पेन कहाँ चला जाता है मेरा। Training means the process of preparation for some task. आप कितना अच्छे से खुद को प्रिपेयर कर रहे हो उसी को हम ट्रेनिंग बोलते हैं। But here our main task is fitness and conditioning.
of our body. जब हम स्पोर्ट्स में पढ़ते हैं तो स्पोर्ट्स में हम ट्रेनिंग किसमें कंसिडर करते हैं? फिटनेस। कोई इंसान फिजिकली कितना फिट है, मेंटली कितना फिट है, उसकी बॉडी कितने अच्छे कंडीशन में है, कितने अच्छे शेप में है, कितनी फ्लेक्सिबल है। इसके लिए मैंने बोला ना पांच चीजें अभी हम पढ़ने वाले हैं, है ना, speed, strength, endurance, flexibility, coordinative activity, वो सब हम इसमें पढ़ने वाले हैं। परफेक्ट। इसीलिए यहाँ पे ट्रेनिंग को ट्रेनिंग ना बोल के क्या कंसिडर करा जाता है? स्पोर्ट्स ट्रेनिंग। परफेक्ट हो गया। अब क्या आता है स्पोर्ट्स ट्रेनिंग में? All the basic types of preparation for a sports person, जो भी उसको चाहिए उसको अच्छा फिटनेस मेंटेन करने के लिए वो हम स्पोर्ट्स ट्रेनिंग में कंसिडर करते हैं। अब इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है वो आता है स्पोर्ट्स ट्रेनिंग साइकिल्स। कितने प्रकार की हमारे पास ट्रेनिंग साइकिल्स हो सकती हैं? तो जब हम गाइस ट्रेनिंग साइकिल्स की बात करेंगे तो तीन प्रकार की ट्रेनिंग साइकिल्स होती हैं, माइक्रो, मीजो, मैक्रो। आओ आपको मैं वो दिखाता हूं। हमारे पास जो ट्रेनिंग साइकिल्स होती हैं, training cycles are of three types. Number one is micro cycle, सबसे छोटे टाइम के लिए। मीजो साइकिल थोड़ा सा ज्यादा समय, माइक्रो से थोड़ा ज्यादा, एंड मैक्रो साइकिल जो सबसे बड़े समय के लिए होती है। तो ये हो जाएगी macro cycle. Will start with micro. जब भी आप स्पोर्ट्स ट्रेनिंग कर रहे हो, मैं ट्रेनिंग नहीं बोलूंगा, स्पोर्ट्स ट्रेनिंग ही बोलूंगा। जब भी आप स्पोर्ट्स ट्रेनिंग कर रहे हो किसी छोटे से एक्टिविटी के लिए, मतलब शुरुआत एक टास्क के साथ होती है कि आप पाँच सात दिन में ये चीज़ तैयार कर रहे हो, या आपका कोई पाँच दिन बाद कोई इवेंट है, कोई आपका कंपटीशन है, तो आप उसके लिए तैयारी कर रहे हो, तो वहाँ पे आपकी माइक्रो ट्रेनिंग होगी। It is a short term training जो यूजुअली तीन से चार दिन या एक से दो हफ्ते की होती है। इसको हम माइक्रो ट्रेनिंग साइकिल बोलते हैं। उसके बाद मीजो क्या होता है? मीजो होता है तीन से चार हफ्ते, यानी एक महीने की हो गई। तो ये थोड़ा सा मीडियम टर्म हो जाता है, ना तो बहुत कम ना बहुत ज्यादा। तो ये एक मीडियम टर्म ट्रेनिंग हो जाती है, यूजुअली थ्री टू फोर वीक्स और एक से दो महीना इसके अंदर हम लोग कंसिडर कर लेते हैं। मैक्रो की बात करते हैं तो मैक्रो हमारे पास लंबे समय के लिए होता है, लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग, जिसमें हम पूरा का पूरा बड़ा प्रोग्राम बनाते हैं एक साल तक का। एक्चुअल में अगर मैं बताऊं आपको तो हमारे पास जो पर्टिकुलर सेगमेंट होता है वो इसी तरीके से होता है कि हमारे पास सबसे ऊपर जो ट्रेनिंग आता है वो आता है मैक्रो, फिर मैक्रो ही ब्रेकआउट हो जाता है मीजो में, और फिर मीजो ही ब्रेकआउट हो जाता है माइक्रो में। यानी हम इस तरीके से कुछ ट्रेनिंग को लेके चल रहे होते हैं। सबसे पहले माइक्रो आ जाता है, मैक्रो आ जाता है, मैक्रो को फिर छोटे पार्ट में तोड़ दूं तो मीजो, मीजो को छोटे पार्ट में तोड़ दूं तो माइक्रो। तो this is how your training cycles are there. Perfect. अब हम चलते हैं हमारे पांच एलिमेंट्स की तरफ, जिसमें कि सबसे पहला एलिमेंट जो आता है वो आता है हमारे पास स्ट्रेंथ। ठीक है, अब हमारे पास आता है स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ की जब मैं बात करता हूं तो सिंपल शब्दों में, साधारण शब्दों में पावर। किसी भी चीज को आपको उठाना है तो पावर लगेगी, उसको हम लोग क्या बोल देते हैं? स्ट्रेंथ बोल देते हैं, राइट। लाइक कोई भी ऑब्जेक्ट है, उस ऑब्जेक्ट के अंदर अपनी फोर्स है, मतलब वो आपको आपको उस ऑब्जेक्ट को उठाने के लिए एक रेजिस्टेंस होगा, उसको एग्जर्ट करना पड़ेगा, उस रेजिस्टेंस को हटाना पड़ेगा, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, हमारी स्ट्रेंथ। तो what is strength? Strength is the ability of the muscle to overcome resistance. It is the essential element और कंपोनेंट ऑफ फिजिकल फिटनेस। क्या क्या चीजें आती हैं? Strength is the capacity of the whole body. देखो यहां पे याद रखना, ये डेफिनेशन आप एग्जाम में लिख के आओगे, इसको स्टार मार्क कर रहा हूं मैं। Strength is the capacity of the whole body और any of its parts to exert the force. कि सामने से जो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट आप जिसको भी उठाना चाह रहे हो, वो ऑब्जेक्ट का खुद का वजन है भाई, वो आपको उठने से मना करेगा, वो बोलेगा नहीं उठूंगा मैं। जैसे मेरा पेट है टाइसन, मैं उस टाइसन को उठाने की कोशिश करता हूँ, उसमें फुल वजन है, वो अपने आप को उठाने नहीं देता, बट फिर भी हम अगर कोशिश करके उठा देंगे तो दैट इज आवर स्ट्रेंथ. समझ गए या नहीं समझ गए? तो स्ट्रेंथ क्या है? आपकी कैपेसिटी, चाहे पूरी बॉडी की या कुछ पार्ट्स की, जिससे आप क्या कर रहे हो, एग्जर्ट कर रहे हो फोर्स को। अब कितने प्रकार की स्ट्रेंथ हो सकती है? दो प्रकार की, एक डायनामिक होती है और एक होती है हमारे पास स्टैटिक। अब यहां पे आप ध्यान से समझो कि डायनामिक का दूसरा नाम क्या है, ये मत भूल जाना, ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसको हम लोग बोलते हैं आइसोटोनिक। आ जा यार, पेन कहाँ चला जाता है मेरा। डायनामिक स्ट्रेंथ को ही हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोटोनिक स्ट्रेंथ। ठीक है, इसको हम क्या बोल देते हैं, आइसोटोनिक स्ट्रेंथ। आइसोटोनिक में क्या होता है, आइसोटोनिक में आप जो मूवमेंट है of muscles, movement of body, उसको बहुत आसानी से देख पाओगे, यानी आपको वो फिजिकली भी दिखेगा और एक्चुअल में हो भी रहा होगा। बट जो स्टैटिक होता है, स्टैटिक में फोर्स तो लग रही होती है, यानी जोर तो लग रहा होता है, बट आपको आईज से विजिबल नहीं होता। सर आईज से विजिबल नहीं होता, ये कैसे हुआ, मतलब थोड़ा समझाओ ना। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बोलता हूँ कि मुझे इस पर्टिकुलर बोर्ड को ही पुश करना है दीवार की तरफ, तो मैं इसमें ऐसे फॉर एग्जाम्पल मैं ऐसे खड़ा हो जाऊंगा और पूरा जोर लगाऊंगा, पूरा जोर लगा रहा हूं मैं, लगा रहा हूं मैं, लगा रहा हूं। अब आप अगर दूर से देखो तो ऐसा लगेगा ऐसे खड़ा हुआ हूं बस सिंपली, बट अभी भी मैं जोर लगा रहा हूं, स्ट्रेंथ लगा रहा हूं, तो लेकिन वो दिख नहीं रहा है क्योंकि मूवमेंट नहीं हो रहा ना बॉडी का, बॉडी मूव ही नहीं कर रहा। तो जब बॉडी मूव करता है तो उसको हम कौन सा बोलते हैं, आइसोटोनिक या फिर डायनामिक। ठीक है, लेकिन अगर बॉडी मूव ही नहीं होगा तो उसको क्या बोल दोगे, आइसोमेट्रिक यानी कि स्टैटिक। सिंपल। क्या आया, it is related to movements. यहाँ पे मूवमेंट होती है, जैसे आप कोई पुल अप लगाओ, अपने आप को ऊपर पुश करो, ऊपर खींचो ना, अपने आप को पुल करो, सॉरी, तो pull up, push up, push up लगाओ आप ग्राउंड पे, तो यहाँ पे हमें डायनामिक स्ट्रेंथ चाहिए होती है, ठीक है ना, क्योंकि there is a diminishing tendency in dynamic strength and as result after some time muscle refuse to do work. कुछ टाइम बाद हम नहीं कर जाते, थक जाते हैं, ऑब्वियस सी बात है। परफेक्ट है जी। अब जो डायनामिक स्ट्रेंथ है वो तीन तरीके की होती है। कौन कौन सी तीन तरीके की होती है? मैक्सिमम, एक्सप्लोसिव और स्ट्रेंथ एंड्योरेंस। ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देख लो भाई।
एक होता है हमारे पास मैक्सिमम, एक होता है एक्सप्लोजिव, एक होता है स्ट्रेंथ एंड्योरेंस। स्ट्रेंथ एंड्योरेंस तो नाम में ही है, इसमें स्ट्रेंथ और एंड्योरेंस का ये मिक्सचर है। स्ट्रेंथ और एंड्योरेंस अभी बताता हूं। सबसे पहले हम बात करते हैं number one, that is the maximum strength. अब क्या होता है सर मैक्सिमम स्ट्रेंथ में? मैक्सिमम स्ट्रेंथ बहुत सिंपल सा है कि जब भी आप किसी भी पर्टिकुलर चीज के अंदर अपनी मैक्सिमम फोर्स लगा देते हो उसको हम मैक्सिमम स्ट्रेंथ बोल देते हैं। जैसे अगर आप जिम में जाओ तो जिम में जाते टाइम आप जब भी वर्कआउट करोगे तो वर्कआउट में बोलते हैं ना कि यार अपनी मैक्सिमम स्ट्रेंथ लगा दो, है ना, कोई फर्क नहीं पड़ता यहाँ पे आपको कितना समय लग रहा है, आप मैक्सिमम वेट उठाओ, तो वहां पे जो आपकी स्ट्रेंथ लग रही होती है वो मैक्सिमम स्ट्रेंथ होती है। तो क्या है maximum strength? It is the ability to work against maximum resistance. Maximum strength is not used in majority of sports, बहुत सारे स्पोर्ट्स में यूज नहीं होता। किन में यूज होता है ये? यूज होता है ये वेट लिफ्टिंग, वेट लिफ्टिंग में, जब भी आप वेट लिफ्ट करोगे, शॉट पुट में, हैमर थ्रो में, डिस्कस थ्रो में, जैवलिन थ्रो में। तो जब भी आप अपना पूरा बॉडी का जान लगा दोगे उसको हम लोग क्या बोल देते हैं यहाँ पे? मैक्सिमम स्ट्रेंथ। परफेक्ट हो गया। मैक्सिमम के बाद वी हैव एक्सप्लोजिव। एक्सप्लोजिव शब्द जब भी आता है तो ब्लास्ट होना, है ना। इसमें जो इंपॉर्टेंस है वो स्पीड की है, मतलब आपको काम करना है पूरी हाई स्पीड से, जोर लगा देना और स्पीड को कंसिडर करते हुए। यहां पे स्पीड की बात ही नहीं हो रही थी, यहां पे आप क्या कर रहे थे, आप पूरा स्ट्रेंथ लगा रहे थे बस। लेकिन अगर आप इनिशियल स्पीड का भी ध्यान रखते हुए जोर लगा रहे हो तो उसको हम क्या बोलते हैं? एक्सप्लोजिव। जैसे कि, जैसे कि हमारे पास स्प्रिंट जब स्टार्ट होता है, आप देखो किसी भी स्प्रिंटर को जब यूजुअली वो भागने लगेगा, जब तक शॉट नहीं होता हवा में या सीटी नहीं बजती, तो वो फुल जैसी सीटी बजेगी पूरी तेजी से एकदम से भागेगा, तो वहां पे उसकी कौन सी स्ट्रेंथ लग रही होती है? एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ लग रही होती है। ठीक है, it is a combination of strength and speed. Perfect है। अब वेट लिफ्टिंग में, शॉट पुट में, हैमर थ्रो में, जेवलिन थ्रो में, डिस्कस थ्रो में, लॉन्ग जंप में, हाई जंप में, कोई भी दो तीन एग्जाम्पल आप वहां पे लिख के आ सकते हो। परफेक्ट हो गया। तो सबसे पहले मैक्सिमम में सिर्फ आपको अपना पूरा जोर लगाना है, उसके बाद एक्सप्लोजिव में आपको स्पीड को ध्यान में रखते हुए जोर लगाना है। तीसरा होता है strength and endurance. It is a combination of strength, जोर, एंड्योरेंस। एंड्योरेंस क्या होता है? एंड्योरेंस में जब भी बोलता हूं तो एंड्योरेंस का मतलब होता है आप कितने लंबे समय तक कोई चीज कर सकते हो। यानी यहां पे हम लोग किसी भी इंसान के स्टैमिना की बात करते हैं, है ना, कि भाई फॉर एग्जांपल स्टेयर्स चढ़ने हैं, ऊपर जाना है फिर नीचे आना है, ऊपर जाना है नीचे आना है। कोई इंसान पाँच सात स्टेयर्स में थकेगा, कोई इंसान पूरी आराम से चढ़ जाएगा नीचे आ जाएगा, कोई फर्क ही नहीं पड़ता। तो स्टेमिना का बहुत फर्क पड़ता है। तो वहाँ पे हम एंड्योरेंस की बात करते हैं, है ना, कितने लंबे समय तक आप कोई चीज़ कर पा रहे हो। Strength endurance can be defined as ability to overcome resistance और to act against resistance under conditions of fatigue. देखो जब भी एंड्योरेंस आएगा ना तो वहां स्टेमिना और फटीग की बात होगी। फटीग का मतलब थक जाना।
ये एक जनरल नेचर है इंसान की कि वो थकेगा, कोई भी काम करेगा थकेगा। जैसे आप पढ़ते पढ़ते थक जाते हो, है ना, जबकि आप कोई फिजिकल मूवमेंट नहीं कर रहे, लेकिन आप मेंटल फटीग फील करते हो, आप थक जाते हो, टायर्ड हो जाते हो। आप कोई स्पोर्ट खेलो थक जाओगे या नहीं थक जाओगे, बट तब भी आप वो काम करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, करते जा रहे हो। तो वहाँ पे आप यात्रा पे, हम लोग यात्रा पे जाते हैं, सपोज माता वैष्णो देवी हम लोग गए हैं, तो चढ़ाई करनी पड़ती है ना, लेकिन लोग थक रहे हैं बट चढ़ रहे हैं, चढ़ रहे हैं, चढ़ रहे हैं। तो वहाँ कौन सी स्ट्रेंथ यूज हो रही है? स्ट्रेंथ एंड्योरेंस। परफेक्ट हो गया। Strength endurance is commonly used in long distance races. देखा, जब लंबी लंबी रेसेस लगानी पड़ेंगी, स्विमिंग करनी है, रोड साइकिलिंग करनी है, pole vault and combative sports. Perfect हो गया। ये सारे नोट्स आपके लिए मैंने इसीलिए बनाए हैं, एग्जाम में लिख के आओ, पूरे पूरे नंबर मिलने वाले हैं ना, बहुत बड़े हैं ना एक लाइन में है, क्योंकि बहुत सारी जगह मैंने देखा कि physical education बच्चों के लिए है, बट एक एक लाइन में भाई बच्चा लिखे क्या, बच्चों के पास स्पेसिफिक नोट्स तो होने चाहिए, तो प्रॉपर नोट्स मैंने बनाए, आपके काम आने वाले हैं। स्टेटिक स्ट्रेंथ क्या होता है? स्टेटिक मैंने आपको समझा दिया, दूसरा नाम आइसोमेट्रिक। इसमें मैंने आपको बताया it is the ability of muscle to act against resistance, it can be measured by dynamometer. This type of strength is not seen directly, visible नहीं होता, ये आपको बहुत अच्छे से विजिबल नहीं होगा। Static strength is not applied in weight lifting, बिल्कुल भी ये वेट लिफ्टिंग में अप्लाई नहीं होता। ठीक है जी, परफेक्ट हो गया। अब आ रहा है हमारे पास किस तरीके से हम स्ट्रेंथ बढ़ा सकते हैं, कौन-कौन सी एक्सरसाइजेस से। तो तीन एक्सरसाइजेस हैं मेनली। एक तो वही है जो हम आइस से देख पाएंगे, एक है जो आइस से नहीं देख पाएंगे, एक नई आ जाएगी आइसोकाइनेटिक। दो आपने पहले पढ़ी हुई है, आइसोमेट्रिक, आइसोटोनिक, अब आइसोकाइनेटिक नया आ गया। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कौन सी आइसोमेट्रिक एक्सरसाइजेस। आइसोमेट्रिक सेम पहले वाली हैं जो देखने से ऐसा लगता है कि कुछ नहीं हो रहा, बट फिर भी स्ट्रेंथ डेवलप हो रही होती है। जैसे प्लैंक, कोई भी इंडिविजुअल जिम में जाके प्लैंक करता है तो उसका कोर स्ट्रेंथ डेवलप होती है, भाई साहब एब्स जबरदस्त निकल के आ रहे होते हैं। तो वहां पे, यहाँ पे जो हमारे लिए एक्सरसाइज यूज होने वाली है वो कौन सी है, आइसोमेट्रिक। या फिर अगर आप दोबारा ध्यान से देखो तो इस तरीके से देखो, ये चिंटी स्ट्रेच कर रही है, देखने में ऐसा लग रहा है कोई स्ट्रेंथ नहीं लग रही, बट भाई साहब जान निकल गई चिंटी की। ऐसे ही यहाँ पे देखो तो ऐसे लग रहा है कि बड़ा सिंपल सा एक मूवमेंट है, बट स्ट्रेंथ डेवलप हो रही है। ठीक है, तो क्या होता है, isometric exercise are those exercises which are not visible, in fact there is no direct movement, कोई मूवमेंट ही नहीं होता है, तो ऐसा लगता है कि कुछ हो ही नहीं रहा। ठीक है, in these exercises group of muscles are stretched more than other group of muscles. When these exercise are done, muscle do not change their length. Muscles की लेंथ चेंज नहीं होती है। जब आप आइसोटोनिक में जाते हो, आप कुछ भी लिफ्टिंग करते हो या कुछ भी करते हो तो मसल की लेंथ चेंज होती है, छोटा बड़ा होता है मसल, तो वहां पे आप क्लियरली देख पाते हो अपनी आंखों से, और वहां से तो स्ट्रेंथ डेवलप होती है, बट इनसे भी काफी स्ट्रेंथ डेवलप होती है। ठीक है, यहाँ पे एक बात याद रखना, हम लोग यूजुअली जो वर्क डन निकालते हैं वो वर्क डन कैसे निकालते हैं, फोर्स इंटू डिस्टेंस मूव्ड, है ना, force multiplied by distance. But यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आप वहीं स्टिल हो, जैसे मैंने वो वॉल को पुश करने वाला एग्जाम्पल दिया था, तो डिस्टेंस मूव तो जीरो है, है ना। अब फोर्स कितनी लग रही है, कितनी भी लग रही है, मल्टीप्लाइड बाय जीरो तो जीरो आ जाएगा। तो वर्क डन हमारा आइसोमेट्रिक एक्सरसाइजेज में किसके बराबर होता है, जीरो के बराबर होता है। एमसीक्यू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे पूछ ले कि वर्क डन आइसोमेट्रिक में क्या वैल्यू आती है तो हम बोलेंगे जीरो। क्यों जीरो है? क्योंकि डिस्टेंस मूव्ड जीरो होता है। परफेक्ट। चलो इसके बाद आता है हमारे पास कौन सा, आइसोटोनिक एक्सरसाइज। इसमें सब कुछ मूव होता है, प्रॉपर बॉडी मूव होती है, मसल्स मूव होती हैं, आप आंखों से देख सकते हो, स्ट्रेंथ डेवलप होती है। Isotonic exercise are those exercise in which movements can be seen directly. These tone up the muscles, नाम में ही है आइसोटोनिक, तो आपकी मसल्स को टोन कर देता है, ये शानदार निखर के आती हैं muscles. Muscle become flexible, length of the muscles can be increased by isotonic exercises. These exercises are of much value in the field of sports. ठीक है, बहुत सारे स्पोर्ट्स में इनकी इंपॉर्टेंस है, जिम्नाजियम, कैलिस्थेनिक्स, इतने सारे आजकल ये ट्रेंडिंग, अ, एथलेटिक्स हैं, इसमें काफ़ी सारे बच्चे, काफ़ी सारे एथलीट्स पार्टिसिपेट करते हैं और ग्रो करते हैं, right. These are the best for strength development. Calisthenic exercises, running, jumping, weight training, ये सब इसके बेस्ट एग्जाम्पल्स होते हैं। आइसोकाइनेटिक क्या है अब? आइसोकाइनेटिक बेसिकली जिम में जब हम मशीन्स पे एक सेम तरीके की मोशन करते हैं, राइट। फॉर एग्जाम्पल आपने, अ, जिम में आप किसी भी तरीके की आप लेग प्रेस ले लो, कि आप लेग प्रेस कर रहे हो तो आप एक बार स्टिल पोजीशन में आओगे, फिर आप अपनी लेग्स की मदद से वेट ऊपर उठाओगे, फिर नीचे आएगा, फिर लेग्स की मदद से ऊपर उठाओगे, फिर नीचे आएगा। तो वहां पे आपका क्या हो रहा है, मोशन आपको देखने को मिल रहा है, बट ऑन मशीन्स जो एरिया है या डिस्टेंस है वो सेम उतना ही है। मल्टीपल टाइम्स वो हम करेंगे, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, isokinetic. These are performed on specially designed machines. Maximum force is applied on muscles only at a particular angle. एक एंगल बना होता है, उस पे ही मसल्स का फोर्स लगता है और आपकी स्ट्रेंथ डेवलप हो जाती है, राइट। तो this was all about strength. Strength में आपने क्या क्या पढ़ा? स्ट्रेंथ के बारे में पढ़ा पहले तो, सबसे पहले एक क्विक रिवीजन अगर मुझे लेना हो तो मैंने क्या क्या पढ़ा, स्ट्रेंथ होता क्या है, कितने तरीके की है, डायनामिक, डायनामिक में मैक्सिमम एक्सप्लोजिव और एंड्योरेंस वाली स्ट्रेंथ ये देखनी है। उसके बाद स्ट्रेंथ को इंप्रूव कैसे करा जाए, आइसोमेट्रिक एक्सरसाइजेस से, आइसोटोनिक एक्सरसाइजेस से और आइसोकाइनेटिक एक्सरसाइजेस से। अब हम बढ़ते हैं आगे और अब हम पढ़ने वाले हैं एंड्योरेंस। अब बात करते हैं हम लोग एंड्योरेंस की। तो एंड्योरेंस की मैं जब भी बात करता हूं तो मैंने अभी आपको पीछे भी बताया कि एंड्योरेंस दो तीन चीजों से रिलेटेड रहता है। नंबर वन आपका स्टेमिना, कि आप कितनी देर तक फटीग से सस्टेन कर पा रहे हो, कि आप थक रहे हो बट फिर भी आप काम कर पा रहे हो। दूसरा चीज इसके अंदर जो इसेंशियल एलिमेंट है वो फटीग ही है। तो क्या क्या होता है हमारे पास एंड्योरेंस में, जब हम एंड्योरेंस की बात करते हैं तो एंड्योरेंस में आपके पास जो इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स आते हैं आम भाषा में बोलूं तो स्टेमिना, और दूसरी चीज है आपके पास रेजिस्टेंस ऑफ फटीग, और तीसरी चीज होती है आपकी सस्टेनेबिलिटी, सस्टेनेबिलिटी, ठीक है। तो ये तीन फैक्टर्स हैं जो एंड्योरेंस में आपके लिए काम करते हैं। तो what is endurance? Endurance is the ability to sustain an activity. In all the sports endurance is directly और indirectly of high importance. Obviously कोई भी स्पोर्ट हो, कितने लंबे समय तक आप अपनी एनर्जी सस्टेन कर पा रहे हो, अच्छा खेल पा रहे हो, ये बहुत मैटर करता है, करेक्ट है। For example the number of situps, अब देखो सिटअप्स में रेपिटेशंस बहुत मैटर करती हैं, तो हम कितने रैप्स लगा रहे हैं, कितने रेपिटेशंस लगा रहे हैं। आप जिम में कोई भी एक्सरसाइज कर रहे हो तो रेपिटेशंस पे बहुत डिपेंड करता है कि आपका मसल ग्रो करेगा या नहीं करेगा। तो बहुत कम लगाओगे तो भी दिक्कत है, बहुत ज़्यादा लगाओगे तो भी दिक्कत है, तो बैलेंस बनाना पड़ेगा। रेपिटेशंस बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं किसी भी एक्टिविटी में, ठीक है जी। अब हम आगे चलते हैं, तो कितने प्रकार के एंड्योरेंस हो सकते हैं, this is one of the important question जो आपको बड़े ध्यान से करना है। लेट्स टॉक अबाउट सबसे पहले जनरल। जनरल एंड्योरेंस क्या होता है? जनरल एंड्योरेंस हम बात करते हैं जब हम किसी भी इंडिविजुअल में एक जनरल सस्टेनेबिलिटी की बात करते हैं। जैसे हम अपने घर में अगर देखें तो हमारी मोहम के पास बेस्ट एंड्योरेंस होता है। आप देखो अकेली ही पूरे घर को संभाल सकती है एक माँ, पूरे दिन सारा काम करती हैं, थकती ही नहीं है, स्टेयर्स ऊपर जाना नीचे जाना, कितना ज़्यादा एक्टिविटीज़ करती हैं। तो वहाँ पे हम लोग जब एक जनरल एंड्योरेंस की बात करते हैं तो हम एक जनरली देखते हैं कि एक आम इंसान में कितना एंड्योरेंस एग्जिस्ट कर रहा है। उसके बाद अगर मैं चलूं कि आपको कम से कम 30 मिनट्स तक का एंड्योरेंस देखना है कि आप किसी भी स्पोर्ट एक्टिविटी में किसी एथलीट को देख रहे हो और वो एथलीट 30 मिनट तक कोई एक्टिविटी कितने अच्छे से कर पा रहा है, तो उसको आप बोल देते हो बेसिक। तो जनरल में कोई टाइम पीरियड नहीं आया, बेसिक में आपने ले लिया 30 मिनट तक का टाइम पीरियड, या फिर अब आप किसी स्पेसिफिक स्पोर्ट की बात कर रहे हो। जैसे मैं जब भी ये टॉपिक पढ़ाता हूँ मुझे शाहरुख खान की याद आती है, ये 70 मिनट तुम्हारे जीवन के सबसे अहम 70 मिनट, या पता नहीं ऐसा ही कुछ डायलॉग था। तो 70 मिनट की जो उसने बात करी, तो 70 मिनट्स आपको अपना बेस्ट देना है, थकना नहीं है, बेस्ट खेलना है। तो यहाँ पे एक स्पेसिफिक स्पोर्ट के लिए आप तैयार कर रहे हो, वो स्पेसिफिक एंड्योरेंस होगा। तो कौन कौन सा आ जाता है हमारे पास? सबसे पहले general ability to resist fatigue satisfactorily satisfactorily caused by different types of activities, यानी कि जो अलग-अलग एक्टिविटीज हमारी माँ को घर पे करनी होती हैं, तो वहां से थक जाता है ना इंसान, तो कितने अच्छे से उससे रेजिस्ट कर पा रहे हैं, लड़ाई कर पा रहे हैं, उसको हम जनरल एक एंड्योरेंस का पार्ट मानते हैं। These activities may be aerobic and anaerobic. Aerobic का मतलब विद ऑक्सीजन, एनारोबिक का मतलब विदाउट ऑक्सीजन, मतलब हम यूजुअली जब एक्टिविटीज करते हैं तो एरोबिक और एनारोबिक होती हैं। These activities may be of low और high intensity but for a longer duration, लेकिन जो ड्यूरेशन होती है वो काफी कम होती है बेसिक एंड्योरेंस से। यानी इससे एक लेवल अप बेसिक होता है। बेसिक में मैंने आपको बताया कम से कम 30 मिनट्स मॉडरेट स्पीड से आप रनिंग कर रहे हो, जॉगिंग कर रहे हो, वॉकिंग कर रहे हो, स्विमिंग कर रहे हो, तो कम से कम 30 मिनट तक आप थकने से खुद को रोक पा रहे हो, उसको आप बेसिक एंड्योरेंस बोल देते हो। Also called aerobic endurance because it depends mainly on aerobic activities. In the fact, basic endurance is ability to perform movements, जिसमें काफी सारे बॉडी मसल्स आपके इन्वॉल्व हैं। जैसे आप भाग रहे हो, बेसिक जॉगिंग कर रहे हो 30 मिनट तक, तो आपके हैंड्स, लेग्स, बहुत सारे मसल्स इन्वॉल्व हो जाते हैं, नहीं हो जाते हैं। तो वहां पे आप 30 मिनट्स का पार्ट जब देखते हो, कम से कम 30 मिनट, तो हम बेसिक एंड्योरेंस की बात कर रहे होते हैं। फिर अब मैं शाहरुख खान पे चला जाऊं 70 मिनट, या किसी पर्टिकुलर और स्पोर्ट में चला जाऊं, रेपिटेशन अभी आया ना कि ये रेपिटेशन से देखा जाता है। तो जैसे फॉर एग्जांपल हमने बोला कि आप स्पेसिफिक एंड्योरेंस रेसलर में देखो तो 3 राउंड्स होंगे, वहीं पे अगर आप बात करो बॉक्सर में तो 4 राउंड्स होंगे। तो स्पेसिफिक एंड्योरेंस जो है वो specifically sport to sport different हो सकता है। डन, ये हमारे टाइप्स ऑफ एंड्योरेंस हो गए, ठीक है। अब अगर हम बात करें अकॉर्डिंग टू ड्यूरेशन, ऊपर तो एक्टिविटी के आधार पे हो गया कि कौन कैसा काम कर रहा है, उस आधार पे कितने प्रकार के एंड्योरेंस है। जब मैं बात करता हूं टाइम के आधार पे, ठीक है, तो टाइम के आधार पे मेरे पास 4 तरीके के एंड्योरेंस आ सकते हैं। स्पीड एंड्योरेंस बहुत ही छोटे समय के लिए, जब 45 सेकंड तक के लिए आपको काम करना है, यानी आपको फटाफट से क्विकली एक स्प्रिंट लगानी है, सही है, उसमें हम क्या बोल देते हैं, स्पीड एंड्योरेंस। जैसे कि 400 मीटर की स्प्रिंट, यूजुअली मैं यहाँ पे 100 मीटर की भी कंसीडर कर लूंगा, 200 मीटर की भी कंसीडर कर लूंगा, बहुत क्विकली आपको लगानी है, तो हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, speed endurance. Short term endurance पे चलूं तो 45 सेकंड से 2 मिनट तक का टाइम, 800 मीटर हम इसमें कंसीडर करते हैं। उसके बाद अगर मिडल टर्म एंड्योरेंस में लूं तो मिडल टर्म में 2 मिनट से आगे बढ़ा के 11 मिनट तक, इसके अंदर 1500 मीटर की race, <coughs> so sorry. Long term की बात करूं तो लॉन्ग टर्म एंड्योरेंस में हम लोग ले लेते हैं 5000, 10000, बड़े बड़े मैराथन्स, तो हम यूजुअली ये ले लेते हैं जिसमें जो टाइम पीरियड होता है वो 11 मिनट से ज़्यादा होता है। तो यानी अगर हम ड्यूरेशन की बात करें तो 45 सेकंड से शुरू होता है, फिर 45 से 2 मिनट, फिर 2 से 11 मिनट, फिर 11 मिनट से ऊपर। तो इस तरीके से हमारे पास ये अलग-अलग तरीके के एंड्योरेंस लिए गए हैं अकॉर्डिंग टू द ड्यूरेशन, ठीक है जी। अब आप किस तरीके से एंड्योरेंस डेवलप कर सकते हो, इसके 3 मेथड्स हैं, ये एग्जाम में ज़रूर पूछा जाता है। तो एंड्योरेंस को डेवलप करने के लिए 3 मेथड्स हैं। Number 1 is continuous training, कॉन्टिन्यूस ट्रेनिंग में गाइज आपको सिंपली कॉन्टिन्यूसली खुद को ट्रेन करना होता है विदाउट एनी ब्रेक, यानी इसमें कोई ब्रेक्स नहीं होते। एक इंसान कॉन्टिन्यूसली ट्रेनिंग कर रहा है फॉर सम टाइम। दूसरा होता है इंटरवल ट्रेनिंग। इंटरवल ट्रेनिंग में क्या होता है, इंटरवल में आप एक काम करते हो, थक जाते हो, फिर आप रेस्ट करते हो, आपका वापस से एनर्जी वापस आती है, रिप्लेनिश होता है खुद का, बॉडी रेस्ट मोड पे आता है, वापस से एनर्जी सस्टेन करी, फिर वो पर्टिकुलर आपने ट्रेनिंग करी, फिर रेस्ट करा, फिर वो ट्रेनिंग करी, उसको हम इंटरवल बोलते हैं। अगर मैं दोनों को मिक्स कर दूं, दोनों को कंबाइन करके एक अच्छा ट्रेनिंग शेड्यूल बनाऊं, तो उसको मैं फाटलेक ट्रेनिंग बोलूंगा। तो फाटलेक में क्या होता है, फाटलेक इन दोनों का हाइब्रिड मॉडल है, जिसमें कि हम कंटिन्यूअस प्लस इंटरवल दोनों को कंसिडर करके ही प्रैक्टिस करेंगे, ट्रेनिंग करेंगे। तो क्या लिखा है हमारे पास कॉन्टिन्यूअस में, an exercise is perform for longer duration without any break. देखो इसमें कोई ब्रेक नहीं होता, बट क्योंकि ब्रेक नहीं है तो इंटेंसिटी लो रहती है इसके अंदर, मतलब ठीक है बेसिक स्पीड से होता है, बहुत तेजी से नहीं होता, because exercise is done for a longer period. Cross country race इसका बेस्ट एग्जाम्पल होता है, एग्जाम्पल जरूर लिख के आना इसमें, क्रॉस कंट्री रेस। इसके अंदर जो हार्ट बीट है वो बेसिकली स्टेबल रहती है 140 से 160 बीट्स पर मिनट के बीच में, ठीक है। जो ड्यूरेशन है वो कम से कम 30 मिनट रहने वाली है। इसके एडवांटेजेस क्या होंगे, आपकी मसल्स में ग्लाइकोजन अच्छा बनेगा, it increases the number and size of mitochondria, आपके जो मसल साइज है वो काफ़ी अच्छा डेवलप होगा, ग्लाइकोजन काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। उसके बाद efficiency of hearts and lungs, आपके हार्ट और लंग जो हैं वो बहुत अच्छे से काम करेंगे। देखो कोई भी एक्सरसाइज आप करते हो तो आपका हर बॉडी पार्ट बहुत अच्छे से काम करने लगता है, बस आपको इंजरी से बचना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इंजरी से बचने का सबसे बेस्ट तरीका क्या होता है, वार्म अप, है ना, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। इसके बाद आपकी विल पावर इंप्रूव करता है, कोई भी स्पोर्ट हो आपको सिर्फ फिजिकली नहीं मेंटली भी स्ट्रांग बनाता है, आपकी डिसीजन मेकिंग अच्छी करता है, आप चीज़ों को बहुत अच्छे से देख पाते हो, आप डिसिप्लिन्ड होते हो, तो ये सब एडवांटेज आप लिख सकते हो। इंटरवल में मैंने आपको समझा दिया कि आपको क्या करना है। इंटरवल में आपको सिंपली एक्टिविटी करनी है, जब आप थक जाओ तो फिर आपको रेस्ट लेना है, फिर आपको दोबारा शुरू करना है। तो इसमें एग्जाम्पल लिख के आना ये वाला 400 मीटर रेस 80% स्पीड के साथ, फिर वॉकिंग और जॉगिंग करो जबकि हार्ट रेट आपका नॉर्मल ना हो जाए, 120 से 140 ना हो जाए, क्योंकि यहाँ पे 160 180 तक चला जाता है। उसके बाद आप जब थोड़ा सा वापस रिप्लेनिश हो जाओ तो 400 मीटर रेस फिर लगाओ, ठीक है। It is a training of heart through endurance training. In fact this training method is based upon effort and recovery. Effort लगाओ, थक जाओ, फिर रिकवर करो, फिर एफर्ट लगाओ, थक जाओ, फिर रिकवर करो, इस तरीके से, ठीक है। During interval training recovery period is given to athlete after each speedy workout. Recovery period can be adjusted according to efficiency. Perfect है। एडवांटेज डिसएडवांटेजेस एक बार आप रीडिंग लगा लोगे काम हो जाएगा। स्क्रीनशॉट ले लो, इसको आपको एक बार बेसिकली वैसे ही सिंपल रीडिंग लगा लेना है।
अब आ जाते हैं हम फाटलेक ट्रेनिंग पे। फाटलेक क्या है ये मैंने आपको बता दिया, दोनों का ही हाइब्रिड। इसका ईयर याद रखना कब आया था, 1937। It is used for developing endurance. Gosta Holmer developed fartlek training in 1937. The word fartlek is a Swedish word which means speed play. यहाँ पे स्पीड का बहुत बड़ा रोल है। अब इसका एग्जाम्पल अगर आपको पूरा लिखना हो तो काफ़ी बड़ा एग्जाम्पल है, मैंने तो एक लाइन लिखी, इसके बाद आप पाँच छः लाइन और ऐड करोगे कि पहले warm up, jogging, slow running करो पाँच से दस मिनट के लिए, फिर स्पीडीली करो, स्पीड से करने के बाद फिर आप ब्रेक ले लो एक दो मिनट का, उसके बाद दोबारा से रिकवर जब आप हो जाओ तो फिर से आप जॉगिंग से शुरू करो, फिर स्पीड पकड़ो, फिर ब्रेक लो, तो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे इसी तरीके से जाना है। तो ये आपके पास बेस्ट एग्जाम्पल बन जाता है फार्टलेक ट्रेनिंग का। आई होप आप लोग को ये भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके एडवांटेजेस क्या है, हार्ट रेट अच्छा रहता है, एरोबिक एनारोबिक फिटनेस के लिए बहुत अच्छा है, फ्लेक्सिबल होता है नेचर में, बहुत सारे एथलीट्स इसको एक साथ कर सकते हैं, तो तीन तीन मेरिट्स आपके लिए सफिशिएंट रहते हैं। डीमेरिट में आप सिंपली लिख सकते हो कि इंजरी के चांस होते हैं, कई बार आप ये नहीं देख पाते कि जो एथलीट है वो अच्छे से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, क्योंकि रेस्ट वो लेता है बीच में, तो आप उसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाते कि उसकी ट्रेनिंग अच्छी हो रही है या नहीं हो रही है। इस तरीके से दो तीन आप डीमेरिट्स लिख सकते हो। गाइज नेक्स्ट आ गया हमारे पास स्पीड। स्ट्रेंथ देख लिया, एंड्योरेंस देख लिया, स्पीड आ जाता है अब हमारे पास। स्पीड क्या होता है गाइस? स्पीड बहुत सिंपल सी चीज है, कितने तेजी से आप ए से बी एक डिस्टेंस कवर कर रहे हो। तो स्पीड एक सिंपल सा एलिमेंट है जिसमें आप ये कंसिडर करते हो कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जाने में कितना समय लग रहा है। तो स्पीड में एक टाइम वाला एलिमेंट आता है। क्या है speed? Speed plays a vital role in every sport and game. Speed is the ability to move from one place to another in shortest possible time. यानी स्पीड में जो महत्व है वो टाइम का है, और ए पॉइंट से बी पॉइंट तक आप कितनी देर में पहुंच रहे हो ये आपका स्पीड बताने वाला है। करेक्ट है। It means that it is the velocity, ये शब्द लिख के आना, which an individual can execute his or her movement, जिसमें वो एक इंसान अपने मूवमेंट्स कर रहा है उसको हम स्पीड बोलते हैं। Perfect. For example movement of a smasher's arm in a volleyball, जब आप वॉलीबॉल खेलते हो तो कितनी स्पीड से आप स्मैश करते हो बॉल को, वो। उसके बाद मैक्सिमम स्पीड, वेलोसिटी, सब कुछ इसके अंदर चेक करा जाता है। अब आता है हमारे पास एक शानदार सा टॉपिक जो कि है टाइप्स ऑफ स्पीड। स्पीड कितने तरीके की हो सकती है। नंबर वन हमारे पास आता है इसके अंदर रिएक्शन एबिलिटी। रिएक्शन एबिलिटी में होता है कि आप कितनी तेजी से रिएक्ट कर रहे हो। किसी भी चीज पर रिएक्ट करना पड़ता है ना। आप एक स्पोर्ट्स पर्सन है, फॉर एग्जाम्पल एक क्रिकेटर है, जब एक क्रिकेटर बैटिंग करता है ऐसे साइडवेज होके खड़ा होकर बैटिंग करता है, जब वो साइडवेज होके बैटिंग करेगा तो अब वो ऊपर खड़ा है, अगर उसको एक यॉर्कर आया तो बॉल बहुत नीचे आएगा, उसको नीचे बेंड होकर उसको खेलना पड़ेगा। अगर एक बाउंसर आया तो उसको फिर या वो डक करेगा या वो उसको पुल करेगा, तो कितनी तेजी से वो रिएक्ट करता है, यहां पे आपका रिएक्शन एबिलिटी में आ जाता है। ठीक है, अब ये क्या होता है, यहाँ पे क्या होता है, उस पर्टिकुलर बैट्समैन को पता है कि क्या होने वाला है, तो वो अपने हिसाब से रेडी है उस चीज के लिए। कई बार ऐसा होता है जैसे घर में आप लोग बैठे हो नॉर्मली, या यूजुअली ऐसा होता है, मेरी कजन सिस्टर के साथ ऐसा हुआ, वो मस्ती में बैठी थी, एकदम ऊपर से छिपकली गिरी, उसको पता नहीं था, एकदम अनएक्सपेक्टेड, तो वो कूद के फटाफट बेड से नीचे, तो वो अनएक्सपेक्टेड था, तो रिएक्शन वहाँ भी हुआ है ना। बट वो जो रिएक्शन है वो थोड़ा सा हमारे पास क्या है, कॉम्प्लेक्स रिएक्शन है। तो देखो क्या लिखा हुआ है, रिएक्शन है क्या, the ability depends on completely on coordinative process. आप कितना अच्छे से कोऑर्डिनेट कर पा रहे हो, क्योंकि इसमें क्या होता है ना, आपके बॉडी पार्ट्स का कोऑर्डिनेशन चलता है माइंड के साथ। So it is also considered as a coordinative ability. Reaction ability is the ability to react and quickly to an action. Simple और कॉम्प्लेक्स दो होते हैं। सिंपल क्या होता है, ऑलरेडी डिटरमाइंड मैनर, आपको पता है कि आपको कैसे रिएक्ट करना है। जैसे मैंने क्रिकेट का एग्जाम्पल दिया, या हम एक रेस की बात करते हैं, तो जब एक रेस में एक एथलीट शुरू कर रहा होता है तो वो एक मोशन में होता है, फिर उसके बाद वो जैसे ही सीटी बजती है या शॉट होता है तो वो क्विकली फटाफट रिएक्ट करता है और भागता है, तो वहाँ पे वो एक सिंपल रिएक्शन है, ठीक है, the reaction of a racer in start of a sprint. Complex क्या है, अनएक्सपेक्टेड, कुछ भी कभी भी हो गया तो आपको एकदम से रिएक्ट करना है, तो वो हो जाता है। जैसे कि यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं these signals are unexpected because he she doesn't know when and to which signal he she has to react, ठीक है ना, ये तो ये आपको ध्यान से देखना पड़ता है। परफेक्ट हो गया। एक्सेलरेशन की बात करते हैं तो स्पीड में एक्सेलरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्सेलरेशन का मतलब आप कितनी तेजी से एक्सेलरेट करते हो। जैसे आप कोई भी गाड़ी चलाओ या आप कोई भी बाइक चलाओ, अच्छा यार आप कोई भी गाड़ी चलाओ, कोई भी बाइक चलाओ, अगर आप बाइक चला रहे हो तो आप एक्सेलरेट करोगे ना तेजी से तो पाँच से छह सेकंड लगते हैं उसको पूरी स्पीड पकड़ने में, तो वो एक्सेलरेशन का पार्ट है। What is acceleration? It is the ability to achieve maximum speed for from a stationary position. याद रखना, स्टेशनरी से मैक्सिमम स्पीड में आने में कितना टाइम लग रहा है ये आपकी एक्सेलरेशन के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। This ability mainly depends upon explosive strength, सही है, परफेक्ट हो गया। उसके बाद मूवमेंट स्पीड। मूवमेंट स्पीड क्या होता है कि आप कम से कम कितने समय में कोई भी मूवमेंट परफॉर्म करते हो। कोई भी ऐसा मूवमेंट आप कम से कम समय में करोगे तो वो आपकी स्पीड का पार्ट बन जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट बन जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर हम बात करें किसी भी बॉक्सर के लिए, किसी भी रेसलिंग में, थ्रो में, अब बॉक्सर कितनी जल्दी अपना पंच फटाफट से मारेगा सामने वाले को, तो वो उसका मूवमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। The ability to do a movement in a minimum time, perfect हो गया। लोकोमोटर एबिलिटी, लोकोमोटर ध्यान से देखना है। लोकोमोटर का मतलब क्या होता है, इसके अंदर दो चीजें आ जाती हैं, इसके अंदर स्पीड और टाइम दोनों आता है, यानी मैक्सिमम स्पीड for maximum time, यानी आपको अपनी स्पीड, देखो एक्सेलरेशन तो एक बार करा आपने, एक्सेलरेट करा उसके बाद छोड़ दिया, फिर एक्सेलरेट करा फिर छोड़ दिया। लेकिन अगर मैं बात करूं कि आपको 100 मीटर की फटाफट से स्प्रिंट लगानी है तो आपको मैक्सिमम स्पीड मेंटेन रखनी होगी लंबे से लंबे समय के लिए, क्योंकि ज्यादा बड़ी स्प्रिंट नहीं है। अब होती है 800 की, तो एक राउंड थोड़ा स्लो लगता, फिर स्लो लगता, फिर तेजी से एक्सेलरेट करना पड़ता, वहां पे एक्सेलरेशन आता। बट अगर छोटी है तो आपको पूरी तेजी से पूरा जोश लगा के रखना पड़ेगा लंबे समय के लिए। वो हमारे पास आ जाता है लोकोमोटर में। तो इसमें क्या आता है, the ability to maintain maximum speed for maximum time और डिस्टेंस, ठीक है। ये हमारे पास यूजुअली 100, 200, 400 मीटर में चलता है, शॉर्ट स्प्रिंट्स में चलता है। स्पीड एंड्योरेंस कॉम्बिनेशन है स्पीड का और एंड्योरेंस का। Ability to perform movement with high speed under conditions of fatigue. आप थक रहे हो तब भी आप हाई स्पीड में काम कर रहे हो, ये आपके पास स्पीड एंड्योरेंस होता है। डन, बहुत बढ़िया। बस चैप्टर हमारा एंडिंग की तरफ चल रहा है। स्पीड कैसे डेवलप कर सकते हो, दो तरीके हैं, acceleration run, pace run. Pace run और एक्सेलरेशन रन नाम से ही पता चल रहा है, यहाँ पे आपको धीरे धीरे एक्सेलरेट करना है और यहाँ पे पेस रन में क्या होता है कि आपको तेजी से एक ही स्पीड पे कॉन्टिन्यूसली भागते रहना है, भागते रहना है, भागते रहना है, ट्रेनिंग करनी है, खुद की स्पीड डेवलप करनी है। देखो स्पीड जो होती है ना वो मल्टीपल फैक्टर्स पे डिपेंड करती है, कुछ जेनेटिक्स होती हैं, उसके अलावा कुछ लोगों की ट्रेनिंग टेक्निक्स होती हैं, डाइट होता है, बहुत सारे मल्टीपल फैक्टर्स आते हैं जिस पे स्पीड डिपेंड करती है। बट फिर भी एक इंसान बेटर हो सकता है अच्छी ट्रेनिंग से। तो क्या है हमारे पास पेस रन क्या होता है? Pace races means running the whole distance of a race at a constant speed. Constant पे भागना और यूनिफॉर्म स्पीड के साथ कॉन्टिन्यूसली भागता रहता है, भागता रहता है, भागता रहता है। For example, if there is a runner of 800 meter race and his best time is 1 minute 40 second, so he or she should run the first 400 meters in 49 seconds and the next 400 meters in 51 seconds. This procedure is called pace race or pace run. Quickly फटाफट भाग के चलता है तो उसको हम पेस रन बोलते हैं, सेम स्पीड पे। एक्सेलरेशन क्या होता है? यूजुअली अडॉप्टेड टू डेवलप। अब देखो यहाँ धीरे धीरे डेवलप होता है, स्पेशली इन मैक्सिमम स्पीड के केसेस में। जैसे 100 मीटर स्प्रिंट में we should always lay stress on techniques of start and complete, यानी शुरू में बहुत तेजी से और लास्ट में किस तरीके से कंप्लीट करा। तो एक्सेलरेशन का बहुत बड़ा रोल होता है। We should practice it at a slow speed. Perfect हो गया, सही हो गया, समझ गए। ये था, this was all about speed. अब अगर हम आगे चलें तो हमारे पास क्या आ रहा है, फ्लेक्सिबिलिटी। ये देखो, देख रहे हो चिंटी कितनी फ्लेक्सिबल है। तो योगा में बहुत इंपॉर्टेंट होता है फ्लेक्सिबिलिटी। बहुत सारे स्पोर्ट्स में जब हम जूडो देखते हैं, जब हम बहुत सारे कैलिस्थेनिक्स देखते हैं, तो वहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। व्हाट इज फ्लेक्सिबिलिटी? कि आप कितने ज़्यादा फ्लेक्सिबल हो, आप अपने हैंड्स को कितने अच्छे से स्ट्रेच कर पा रहे हो, आप अपने फिंगर्स को कितने अच्छे से स्ट्रेच कर पा रहे हो, आपके जॉइंट्स कितने अच्छे से मूव कर पा रहे हैं, यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी वाला एलिमेंट सामने आता है। आप बैक कितना अच्छे से बेंड कर पा रहे हो, आप अपनी नेक कितने अच्छे से मूव कर पा रहे हो, बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, सब फ्लेक्सिबिलिटी में आता है। क्या है flexibility? The range of movement of joints. यहाँ पे मसल्स का कम और जॉइंट्स का ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन है, तो कितने अच्छे से आपका जो मूवमेंट है जॉइंट्स में वो आ रहा है, उसमें हम फ्लेक्सिबिलिटी कंसिडर करते हैं। द रेंज ऑफ मोशन, ये वर्ड याद रखना, रेंज ऑफ मोशन, फ्लेक्सिबिलिटी में रेंज ऑफ मोशन जरूर लिख के आना है, ठीक है। Range of motion available in a joint. Flexibility can be defined as ability to execute the movements with greater amplitude और रेंज। कितने अच्छे से आप, कितनी अच्छी रेंज में आप अपनी बॉडी को मूव कर पा रहे हो, उसी को हम फ्लेक्सिबिलिटी बोलते हैं। परफेक्ट है। इसके बाद it is helpful in many ways. आपकी इंजरीज बच सकती हैं, पॉस्चर अच्छा हो सकता है, लोअर बैक पेन अच्छा होता है। तीन चार चीजें लिखो, सफिशिएंट। अब कितने प्रकार की फ्लेक्सिबिलिटी होती है? पैसिव और एक्टिव। बहुत बहुत बढ़िया। पैसिव और एक्टिव में क्या होता है, देखो इसके अंदर बस दो चीजें हैं सिंपल सी। अगर आप बिना किसी सपोर्टर के, यानी बिना किसी हेल्पर के, बिना किसी गाइड के खुद ही अपने आप को मूव कर पा रहे हो बड़े आसानी से, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, और अगर आप किसी सपोर्टर की मदद से कर रहे हो तो हम उसको क्या बोलते हैं। यहीं पे डिफरेंशिएशन है बस, बेसिक। क्या लिखा है देखो, इसको हम यहां कर लेते हैं। सबसे पहले पैसिव देख लो। The ability to do movements with greater distance with external help. जब आप किसी एक्सटर्नल हेल्प की मदद से करते हो तो उसको हम बोल देते हैं पैसिव। पैसिव का मतलब ही होता है ना, एक्टिव का मतलब आप एक्टिवली खुद मूव कर रहे हो। पैसिव का मतलब अब बस आप इससे ज्यादा नहीं कर पा रहे। जैसे मैंने बोला कि सपोज मुझे कोई स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करनी है, मैं नीचे लेट के अपने लेग्स ऊपर उठाए और मैंने बोला कि यार बस मैं इतने उठा सकता हूँ, फिर एक सपोर्टर आएगा वो मुझे हेल्प करेगा और स्ट्रेच करने में, तो मैं उसकी मदद से ज्यादा स्ट्रेच कर पाऊंगा, इसीलिए मैं उसको पैसिव बोलता हूँ, ठीक है। Stretching exercise with the help of a partner. Passive flexibility is always more than the active flexibility. Obvious सी बात है ना यार, है ना, परफेक्ट है ना। जैसे मैंने बोला कि यार ये जो मेरा रिस्ट है मैं इसको इतना ही बस बेंड कर सकता हूँ, इससे ज़्यादा नहीं कर सकता, लेकिन अगर मैं यहाँ से यूज़ करूँ तो मैं और भी कर सकता हूँ इसको, है ना। तो ये हमेशा एक्टिव से ज़्यादा ही होगा। परफेक्ट। अच्छा जी, एक्टिव क्या होता है? Active flexibility is the ability to do movement for a longer distance without external help, बिना एक्सटर्नल हेल्प के एक स्ट्रेच करना without the help of a partner. Perfect है। अब एक्टिव के दो पार्ट्स होते हैं, कौन कौन से? एक स्टेटिक और एक डायनामिक। स्टेटिक का मतलब क्या होता है? स्टेटिक का मतलब कि बस एक पर्टिकुलर जगह पे आके स्टिल करना, खुद को रोकना, और डायनामिक का मतलब बॉडी मूवमेंट बहुत अच्छे से ज्यादा चलते हैं। स्टेटिक में क्या होता है? Static flexibility is usually required by a sports person when he or she remains in a static position, एक स्टिल पोजीशन में, जैसे डाइविंग, सिटिंग, लाइंग। भाई बैठे हो तो एक हद तक की फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए ना, बस वहां पे स्टिल हो आप।
लेकिन अगर हम बात करें कि हम और स्पोर्ट्स एक्टिविटी कर रहे हैं, जैसे स्ट्रेचिंग कर रहे हैं बहुत अलग अलग तरीके की, जब ग्रेटर डिस्टेंस में करना है इंसान मोशन में, तो वहां पे हम क्या कंसीडर करते हैं, डायनामिक फ्लेक्सिबिलिटी। परफेक्ट हो गया। तो यहाँ पे हमारे पास जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो दो तरीके की है। अगर आप किसी पार्टनर की मदद से कर रहे हो तो वो पैसिव है, आप खुद कर रहे हो तो वो एक्टिव है। एक्टिव में दो है, एक स्टेटिक जब आप एक मोशन में स्टिल हो, और अगर आप मूव करते हुए देख रहे हो तो वो डायनामिक। परफेक्ट। चलो इसके बाद गाइज हमारे पास आता है कि अपनी फ्लेक्सिबिलिटी को इंप्रूव करने के आपके पास कौन-कौन से मेथड्स हैं। तो आपके पास बहुत सारे मेथड्स हैं, जिसमें सबसे पहले आता है बैलिस्टिक मेथड। बैलिस्टिक क्या होता है? बैलिस्टिक होता है जब आप यूजुअली स्विंग कर रहे हो अपने हैंड्स को, स्ट्रेच कर रहे हो आप, मैं इस तरीके से मूवमेंट कर रहा हूँ या मैं इस तरीके से अपना हाथ मूव कर रहा हूँ, तो ये क्या हो रहा है, एक सर्कुलर मोशन में मैं एक स्विंग में जाके फ्लेक्सिबिलिटी अपनी इंप्रूव करने की कोशिश कर रहा हूँ। कुछ लोगों का बहुत ईजिली होता है, कुछ लोगों का नहीं हो पाता, राइट। तो क्या लिखा है देखो, in ballistic method the movement is, is perform with a swing in a rhythmic way. The related joint is stretched with a swing. Stretching exercise can be performed rhythmically with a count. Before performing exercise, appropriate warm up is essential. ठीक है, अब इसको हम अगर सर्च करें कि बैलिस्टिक स्ट्रेचिंग अगर मुझे देखनी है, सर को एग्जाम्पल तो होना चाहिए ना, तो सपोज हम यहाँ पे सर्च करते हैं, यहाँ पे मैं लिखता हूँ मुझे चाहिए B A L L I S T ballistic exercise, सही है। तो हमारे पास देखो बहुत सारी इमेजेस आ गई। अगर आप देखो इस तरीके से, देखो प्रॉपर स्ट्रेच कर रही है नहीं कर रही है चिंटी, तो ये हमारे पास बैलिस्टिक में आ जाता है। परफेक्ट है सर। इसके बाद हम चलते हैं अपने वापस से टॉपिक पे, जो कि है स्टेटिक स्ट्रेचिंग और डायनामिक स्ट्रेचिंग। अब स्टेटिक और डायनामिक क्या है? स्टेटिक मैंने आपको बता ही दिया, जिसमें आप एक पोजीशन पे आके फिक्स करोगे अपनी बॉडी को, फिर आप वहीं तक ही स्ट्रेच करोगे, और डायनामिक है पूरा मोशन के साथ। तो देखो स्टेटिक स्ट्रेचिंग और डायनामिक स्ट्रेचिंग के भी हम एग्जांपल्स देख लेते हैं। स्टेटिक और dynamic, S T A T I C, static stretching. देखो अब हमारे पास स्टैटिक क्या हो गया, आ, सबसे बेस्ट एग्जाम्पल आपको कौन सा दिखाऊं मैं, ये देखो, ये हमारे पास सारे स्टैटिक के एग्जाम्पल लगे हुए हैं। खुल जा भाई, हो जाओ ओपन। अगर आप देख पा रहे हो बहुत अच्छे से डायग्राम्स में, तो हमारे पास देखो काफ्स के लिए, हैमस्ट्रिंग के लिए, ट्रेपीजियस के लिए, बाइसेप्स के लिए, तो एक जगह रख के ना अलग अलग से मोशंस कर रहे हैं हम लोग, लेकिन बॉडी स्टिल है, तो ये होता है स्टेटिक, ठीक है।
अब अगर मैं डायनामिक में जाऊं, देखो ये वाला डायग्राम देखो, इससे आपको बहुत क्लियर होगा। स्टैटिक का मतलब क्या हो रहा है, बॉडी वहीं पे स्टिल है और बस इस चिंटी ने अपनी एक लेग्स पीछे से बेंड करी, स्ट्रेच करी। और डायनामिक की अगर मैं बात करूं तो full range of motion, legs अच्छे से आगे पीछे आगे पीछे पूरा बॉडी मूव कर रहा है ना, तो ये डायनामिक स्ट्रेचिंग है। डायनामिक में क्या है, फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव हो रही है, पावर इंप्रूव हो रहा है, न्यूरोमस्कुलर एक्टिवेशन हो रहा है, ठीक है ना। इस तरीके से यहाँ पे हमारा डिफरेंस होता है डायनामिक में और स्टैटिक में। परफेक्ट है, चलो <coughs> बैलिस्टिक हो गया, स्टैटिक हो गया, डायनामिक हो गया। उसके बाद आता है हमारे पास एक बहुत इंपॉर्टेंट जिसको हम बोलते हैं पीएनएफ। ये एग्जाम में आ सकता है, इसको ध्यान से देख लो, कई बच्चे इससे घबरा जाते हैं। ये है हमारे पास प्रोप्रायोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलिटेशन टेक्निक, बहुत ध्यान से देखना है। दिस टेक्निक और method is used by advance sports person. बस सिंपल लिख सकते हो कि इसको कोई नॉर्मल इंसान नहीं करते, एडवांस स्पोर्ट्स पर्सन करते हैं और with the help of a partner करते हैं। यानी अगर मैं इसको लिखूं पीएनएफ स्ट्रेचिंग, अगर हम लिखें स्टैटिक डायनामिक के बाद अगर हम लिखें पीएनएफ स्ट्रेचिंग, तो पीएनएफ स्ट्रेचिंग देखो, ये देखो एडवांस एथलीट्स हैं, एक पार्टनर की मदद से दूसरे की स्ट्रेचिंग हो रही है, ठीक है ना। तो क्या लिखा है हमारे पास यहाँ पे, अगर आप इस पर्टिकुलर टॉपिक को देखो तो लिखा हुआ है PNF involves the use of muscle contraction before the stretch in an attempt to achieve maximum relaxation. ठीक है, for gaining flexibility in the shortest possible time PNF technique is the most appropriate method. ठीक है, बस याद रखना with the help of a partner और एडवांस एथलीट्स इसको करते हैं, राइट, परफेक्ट। फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव करने के लिए कुछ गाइडलाइंस, ये आपको सिर्फ एक बार रीड कर लेनी है और कुछ नहीं है, इसकी एक बार रीडिंग लगा लेना। This is it, done. अब हमारे पास गाइस लास्ट आता है एक छोटा सा टॉपिक जिसको हम बोलते हैं कोऑर्डिनेटिव एबिलिटीज। तो सर क्या होता है कोऑर्डिनेटिव एबिलिटीज? देखो आपकी एबिलिटी टू कोऑर्डिनेट, जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आपको टॉपिक समझा रहा हूँ तो मेरे हैंड्स में मूव कर रहे हैं, मैं अपनी बॉडी को भी कभी इधर लेके जाता हूँ, कभी इधर लेके जाता हूँ और कोऑर्डिनेट करने की कोशिश करता हूँ। तो जिसकी स्पोर्ट्स में जितनी अच्छी कोऑर्डिनेटिव एबिलिटीज होती हैं वो उतना अच्छा स्पोर्ट्स खेलता है। जैसे आप रोनाल्डो मेसी को देखो फुटबॉल खेलते हुए, जितने अच्छे लेग्स चल रहे होते हैं उतनी अच्छी आंखें चल रही होती हैं, कॉन्सेंट्रेशन उतना ज़बरदस्त होता है। जब वो हेड शॉट लेते हैं, जब वो अपने सिर से फुटबॉल को हिट करते हैं, तो उस सिनेरियो में कितना अच्छे से उनका बॉडी कोऑर्डिनेट कर रहा होता है उनके एक्शंस के साथ, राइट। कोई भी स्पोर्ट हो तो आप सिर्फ और सिर्फ अपने एक पर्टिकुलर पार्ट से नहीं खेल रहे होते, आपका पूरा बॉडी कोऑर्डिनेट करना चाहिए हर चीज, उसको हम कोऑर्डिनेटिव एबिलिटीज बोलते हैं। The coordinative abilities are those abilities of an individual which enable the individual to do various activities properly as well as efficiently. Properly भी होंगी और एफिशिएंटली भी होंगी। Coordinative abilities are depends Dependent on our ability, rhythm, flow, constancy. देखो कितनी सारी चीजें हैं, कितने अच्छे रिदम में, कितने अच्छे फ्लो में, कितने अच्छे कोऑर्डिनेशन के साथ। जब क्रिकेटर खेलता है तो कंसंट्रेशन होता है या नहीं होता है, है ना? जो हेड आई मूवमेंट है, या जब हम जिम में जाते हैं तो माइंड मसल कनेक्शन, कोऑर्डिनेशन हो रहा है या नहीं हो रहा है, राइट। कितने प्रकार की कोऑर्डिनेटिव एबिलिटीज हो सकती हैं, इसको अब आपको ध्यान से देखना है। Number one is orientation ability. अब ये जो टॉपिक है ना, ये बहुत ज्यादा नहीं पूछा था, बट फिर भी आपको ध्यान से देखना तो है ही। ओरिएंटेशन में हम लोग क्या बात करते हैं, orientation is your position of body. देखो <clears throat> the ability to determine the position of the body and its parts in time and space in relation to gravity. <coughs> Moving objects like ball, opponent, partner, playing field, etcetera, इसको हम ओरिएंटेशन एबिलिटी बोलते हैं। अब इसमें क्या करना है, आपको अपने जो बॉडी पोजीशन है उसको मूव करना है सामने वाले के अकॉर्डिंगली। जैसे फॉर एग्जांपल हम किसी फुटबॉलर की बात करते हैं, तो अगर मैं डिफेंस कर रहा हूं कि मैं बॉल को एक जगह से दूसरी जगह लेके जा रहा हूं, तो सामने वाला अपना किस तरीके से बॉडी मूव कर रहा है, मैं उसके साथ फटाफट से मूव करूंगा। तो मुझे कोऑर्डिनेट करना होगा क्विकली, ताकि मेरे से बॉल ना ली जाए और मैं फटाफट अपने एम की तरफ, अपने गोल की तरफ जाऊं। तो क्या है यहाँ पे देखो, हमारा पोजीशन ऑफ द बॉडी और उसके पार्ट्स हमें समय स्पेस के आधार पे ग्रेविटी के साथ परफेक्शन के साथ मूव करने हैं, कोऑर्डिनेशन बना के चलना है, ठीक है। कपलिंग एक्टिविटी में हम लोग बेसिकली बात करते हैं, वही बात है, मूवमेंट्स को कंबाइन करना डिफरेंट बॉडी पार्ट्स को अलग-अलग स्पोर्ट्स के लिए। जैसे बॉक्सिंग में आपको मूव करने होंगे hands, head, trunk, feet to couple to achieve a certain goal, ठीक है ना। मतलब एक गोल अचीव करने के लिए आपको एक मूवमेंट करना पड़ेगा और एक साथ लेके चलना पड़ेगा, तो ये हम कपलिंग में चल लेते हैं। इसके बाद रिएक्शन एबिलिटी, वही आप कितना अच्छे से रिएक्ट कर रहे हो, ये पीछे आई गया रिएक्शन में दो, सिंपल रिएक्शन, कॉम्प्लेक्स रिएक्शन, ये हमने रिएक्शन एबिलिटी में देख लिया था। उसके बाद हमारे पास बेसिकली ये चार और आते हैं और आपका चैप्टर खत्म। बैलेंस एबिलिटी की अगर हम बात करते हैं तो आप कितने अच्छे से बैलेंस कर पा रहे हो अपनी बॉडी को। जैसे हैंड, हेड स्टैंड करा किसी ने तो कितने अच्छे से उसके पूरा का पूरा बॉडी एक प्रॉपर पोस्चर के साथ एक बैलेंसिंग फॉर्म में आ जाता है। या हम जब जिम में जाते हैं तो एक बैलेंसिंग बॉल होती है, उसके ऊपर आप स्टैंड होते हो, तो कोई बहुत जल्दी गिर जाते हैं, कुछ खड़े नहीं हो पाते, कुछ बैलेंस कर पाते हैं, तो वहाँ पे आपकी बैलेंस एबिलिटी चलती है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ रिदम, तो आप कितने रिदम में कोई स्पोर्ट्स खेल रहे हो, यूजुअली स्केटिंग या वो आइस पे स्कीइंग होती है ना, कौन क्या बोलते हैं उसको मुझे याद भी नहीं आ रहा, तो वो सब इसमें आ जाता है, ठीक है। जैसे फिगर स्केटिंग हो गया, डाइविंग हो गया, सिंक्रोनाइज स्विमिंग हो गया, ये सब इसके एग्जांपल्स बन जाते हैं। Rhythm ability is the ability to observe और perceive the rhythm of a movement, है ना। रिदम, अब मैं रिदम तुम्हें कैसे समझाऊं, मतलब वो फ्लो, वो जो देखने में बड़ा सुंदर लगता है ना, एक सिंक होके चीजें चलती है। जैसे सपोज ये वीडियो है, तो ये वीडियो में सपोज ऑडियो पहले आ रहा हो और वीडियो बाद में आ रहा हो तो एक रिदम नहीं बन पाएगा, तो वो रिदम में चलनी चाहिए सारी चीजें। परफेक्ट, समझ गए। इसके बाद एडेप्टेशन एबिलिटी, जब हम एडेप्टेशन की बात करते हैं तो एबिलिटी टू एडजस्ट, खुद को अडेप्ट करना as per the situation, to adjust और change the movement effectively on the basis of changes और anticipated changes in the situation. ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल एक क्रिकेटर है और उसने एक शॉट मारा, फटाफट भाग के सिंगल के लिए निकला। अब उसने देखा कि सामने वाला बैट्समैन भी उसके सामने ही आ रहा है, तो दोनों टकरा जाएंगे, तो फटाफट उसने अडेप्ट करा और वो इधर से निकल गया, तो वो उसका अडेप्टेशन एबिलिटी की वजह से वो निकल पाया। ठीक है, जैसे हम देखते हैं कि यूजुअली कैच पकड़ने के लिए फील्डर्स आपस में टकरा जाते हैं, कैच छूट जाता है, तो वहां पे उनका अडेप्टेशन एबिलिटी बेकार रहता है। ठीक है, लास्ट आता है डिफरेंशिएशन एबिलिटी। ये होता है to achieve a higher degree of accuracy and economy of separate body movements and movement phases in a motor action. इसका क्या मतलब है हमारे पास यहाँ पे, तो इसमें अब आपको अपने डिफरेंट बॉडी पार्ट्स को एक साथ में लेके चलना है। जैसे फॉर एग्जांपल आपकी बहुत सारी मोटर एक्टिविटीज होती हैं कि आपको स्विच में प्लग लगाना है, कोई फ़ोन डायल करना है, है ना, तो उसमें आपके ब्रेन से, नर्वस सिस्टम से सेंसेस आती हैं और आपकी बॉडी उस हिसाब से मूव करती है। तो आपके बॉडी पार्ट्स को एक ही सिंक में लेके चलना और सभी बॉडी पार्ट्स को एक साथ लेके चलना, वो आपकी यहाँ पे डिफरेंशिएशन एबिलिटी में आ जाता है। ये वाला टॉपिक आपका कोई बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, तो मैंने आपको सारे बता दिए, खुद को अडाप्ट करना, एक साथ लेके चलना, रिदम में चलना, बैलेंस बनाना, बैलेंस में हेड स्टैंड आ गया, ये सारी चीज़ें आ गई। ठीक है, उसके बाद रिएक्शन बता दिया, कपलिंग बता दिया, ओरिएंटेशन बता दिया। तो दिस इज हाउ आपका ये सारा टॉपिक कंप्लीट हो जाता है और इसी के साथ हमारा चैप्टर भी समाप्त होता है। बहुत जल्दी मिलेंगे नए चैप्टर के साथ, तब तक आप इसको तैयार करो। मैंने काफ़ी डिटेल में इसको पढ़ाया है, एक एक टॉपिक, तो आपके मार्क्स नहीं कटेंगे, क्योंकि मेरी वीडियो का पर्पज़ ही है कि मैं इसको शॉर्ट में ना ख़त्म करूं, आपको एक एक चीज़ डिटेल में बताऊं और आपको नोट्स में मिल जाए। तो आराम से हर चीज़ करो, इसको प्रिपेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में एक और वन शॉट के साथ, जिसमें एक और चैप्टर कवर करेंगे बड़े आराम से और अपना physical education का सिलेबस आगे लेके चलेंगे। Thank you so much everyone. Video को लाइक जरूर करना, भूलना मत। कोई दिक्कत आए तो कमेंट्स में बताना और सभी फ्रेंड्स तक शेयर करना। Thank you.